टुंडी रोड के अज्जीडीह के समीप शिवम आयरन स्टील फैक्ट्री के प्रांगण में वैक्सीनेशन का कार्यक्रम चल रहा है। शुक्रवार को भी यहां फैक्ट्री के तमाम कर्मचारी और अगल बगल के गांव के लोगों को वैक्सीन लगाया गया। बताया गया कि यह कैंप लोगों में जागरूकता भी पैदा करेगी, जिससे गांव के ज्यादा से ज्यादा लोग वैक्सीन लेने के लिए प्रेरित होंगे। इस कार्यक्रम में कंपनी के डायरेक्टर प्रमोद अग्रवाल, ए जी एम प्रशासन अजय चौधरी एवं फैक्ट्री के अन्य पदाधिकारी लगे हुए हैं। बताया गया कि वैक्सीनेशन के लिए जागरूकता और प्रचार प्रसार बेहद जरूरी है। कहा गया कि वैक्सीनेशन के लिए एक ओर जहां सरकार लगातार शत प्रतिशत वैक्सीनेशन कार्यक्रम कराने में लगी है, वहीं दूसरी ओर इस समय कई संस्था और कंपनी आगे आकर लोगों को वैक्सीन की सुविधा उपलब्ध करा रहे हैं। इसी कड़ी में शुक्रवार को शिवम आयरन स्टील प्लांट के प्रांगण में टीकाकरण शिविर लगाया गया। इस दौरान फैक्ट्री के तमाम कर्मचारी, वर्कर्स के साथ साथ आसपास के स्थानीय लोगों को भी कोविड नाइन्टीन का टीका लगाया गया।
आज Shivam iron steel company limited के प्रांगण में वैक्सीनेशन कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। इसमें कि हमारे जितने भी कर्मचारी हैं और जितने भी वर्कर्स हैं, उसके साथ साथ गांव के अगल बगल के गांव के लोगों को भी आज वैक्सीन दी जा रही है। और इसमें हम लोग का टारगेट है कि आज हम लोग तीन सौ लोगों को वैक्सीन दे पाएंगे। वैक्सीन का दो उद्देश्य है। एक तो पहला कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, हमारे वर्कर्स जो हैं, हमारे कर्मचारी हैं, उनको वैक्सीनेशन की सुविधा मिल जाए, क्योंकि वो काम के दौरान वो ज़्यादा दूर तक नहीं जा पाते हैं वैक्सीन लेने के लिए। तो इसका उद्देश्य पहला तो यह है कि उनको वैक्सीन मिल जाए। दूसरे है कि अगल बगल के गाँवों को, जो कि जहाँ की सुविधा नहीं मिलती है वैक्सीन के, वहाँ के लोगों को भी हम लोग बुला के यहाँ वैक्सीन देंगे। और इसका उद्देश्य है कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा जागरूक हों और लोगों, भारत सरकार और झारखंड सरकार का भी यही उद्देश्य है कि हंड्रेड परसेंट हम लोग को वैक्सीनेशन जो है लोगों को दे देना है। और Shivam iron steel company limited भी हरदम यही तत्पर है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग वैक्सीन ले सकें, ताकि जो है इस हम लोग कोविड नाइन्टीन कोरोना के को जल्द जल्द से जल्द भारत से और विश्व से भगा सकें। हम लोग का उद्देश्य है।